हेलो स्टूडेंट्स, integration सीरीज़ में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम लोग इस वाले फंक्शन को इंटीग्रेट करेंगे। ये वाला फंक्शन मैंने पिछले वाले वीडियो में होमवर्क दिया था, उम्मीद करता हूँ आपने ट्राई ज़रूर किया होगा। अब आइए इसका सोल्यूशन देखते हैं, और वीडियो छोड़ के जाएगा नहीं क्योंकि अंत में आपको एक और क्वेश्चन मिलेगा जो कि आपके लिए होमवर्क रहेगा, ठीक है, और उसका सोल्यूशन मैं अगले वाले वीडियो में कराऊंगा, जैसा कि हमेशा की तरह चलता आ रहा है, ठीक है। तो इसे हम लोग इंटीग्रेट करेंगे, देखते हैं इंटीग्रेट करना कैसे है। ओके, तो इसके लिए हम लोग जानते हैं कि अगर one plus cos two x है तो one plus cos two x का एक फॉर्मूला होता है। One plus cos two x का फॉर्मूला होता है टू कॉस स्क्वायर एक्स, ठीक। क्या फॉर्मूला होता है? टू कॉस स्क्वायर एक्स। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, यहाँ पे लिखा हुआ है, हमें क्वेश्चन में लिखा हुआ है one plus cos three x, ठीक है। तो उसके लिए आपको इस वाले फॉर्मूले को बहुत ध्यान से समझना होगा। आपने शायद क्लास इलेवेंथ में इस वाले फॉर्मूले को अच्छे से नहीं समझा था, इसीलिए आपको दिक्कत आ रही है। देखिए ध्यान से, ये फॉर्मूला कह क्या रहा है। कह रहा है कि अगर one plus cos two x है तो आपको मिलेगा टू कॉस स्क्वायर एक्स। मतलब अगर एंगल टू एक्स है तो एक्स हो जाएगा, अगर एंगल टू एक्स है तो एंगल एक्स हो जाएगा। मतलब एंगल जो है वो टू से डिवाइड हो जा रहा है, ऐसा मैं कह सकता हूँ। यहाँ पे जो भी एंगल लिखा है वो टू से डिवाइड होके हमें मिल रहा है। तो अगर one plus cos three x हो तो इस थ्री एक्स में भी तो टू का डिवीज़न आना चाहिए, तो ये हो जाएगा टू कॉस स्क्वायर इस थ्री एक्स का आधा, थ्री एक्स का आधा क्या होता है, थ्री एक्स बाई टू, हमें टू से डिवाइड करना होगा। आप ही सोचिए, ठीक है, एक बार मैं इसे हटा रहा हूँ, ठीक है, ये हो कैसे रहा होगा, यहाँ पे एक्स आ कैसे रहा होगा, आपको यही सोचना है। तो ये एक्स आ पता है कैसे रहा होगा, ऐसे आ रहा होगा टू एक्स बाई टू, मतलब ये वाला एंगल जो है वो टू से डिवाइड हो जा रहा होगा। तो मैंने थ्री एक्स लिखा, देखिए ध्यान से, थ्री एक्स लिखा, उसे मैंने टू से डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो अल्टीमेटली ऐसा मैं कह सकता हूँ कि one plus cos three x जो है ये इक्वल हो जाएगा two cos square three x by two के, ठीक है। ये सब चीज़ें आपने क्लास इलेवेंथ में सीखी होंगी, मैं जस्ट उन्हें रिकॉल करा रहा हूँ, ठीक है। तो अब तो इंटीग्रेशन करना बहुत आसान हो जाएगा। हो जाएगा इंटीग्रेट वन बाई इस one plus cos three x की जगह लिखेंगे हम लोग two cos square three x by two, okay, d x, क्योंकि ये टू कॉन्स्टेंट है इसे बाहर निकाल लूँगा मैं, है ना। तो ये हो जाएगा वन बाई टू, ठीक है, यहाँ पे इक्वल लगा दीजिए, one by two integrate one by cos square three x by two. अब बताइए one by cos square x क्या होता है, सेक स्क्वायर एक्स, तो ये हो जाएगा one by two integration sec square, क्योंकि angle three x by two है तो ये हो जाएगा थ्री एक्स बाई टू, ठीक है, डी एक्स, ओके। अब ये तो बहुत ही आसान हो गया, वन बाई टू सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, ठीक है, मैं इसे मिटा दे रहा हूँ, उम्मीद करता हूँ आप लोग लिख लिए होंगे, ठीक है, इसे मैं मिटा दे रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि हम लोग यहाँ पे एक इंटीग्रेशन का फॉर्मूला यूज़ करने जा रहे हैं, उसे देखिएगा ध्यान से। हम लोग जानते हैं कि सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन का फॉर्मूला होता है टेन एक्स, है ना, लेकिन क्योंकि यहाँ पे एक्स है इसलिए यहाँ पे एक्स आता है, तो ये हो जाएगा हाफ टेन, एंगल जो है वो थ्री एक्स बाई टू है, तो ये जाएगा थ्री एक्स बाई टू। मैंने बताया था जैसे यहाँ पे थ्री एक्स बाई टू है इंटीग्रेट करते समय, आप देख सकते हैं थ्री एक्स बाई टू है, तो एक्स का कोफिशिएंट जो है वो थ्री बाई टू है, ठीक है, इस एक्स के आगे थ्री बाई टू लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। तो थ्री बाई टू से हमें डिवाइड भी करना पड़ेगा, थ्री बाई टू से हमें डिवाइड करना होगा, तो ये टू से टू कट जाएगा, ठीक है, तो ये हो जाएगा वन बाई थ्री, है ना, ये थ्री नीचे है तो one by three tan three x by two plus c, यही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे बस सोचने वाली बात ये थी कि one plus cos three x को इस वाले फॉर्मूले में कैसे चेंज करें, है ना, कैसे one plus cos three x इसके इक्वल होगा, उसके बाद तो बस वैल्यू पुट करके सॉल्व करना था, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वाला क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अब हम लोग एक और क्वेश्चन देखेंगे, वो आपके लिए होमवर्क होगा, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन है integrate one by one minus sine x by two, ठीक है। तो ये अच्छा क्वेश्चन है, उम्मीद करता हूँ आप लोग इसे ट्राई करेंगे। अगले वीडियो में हम लोग इसका सोल्यूशन देख लेंगे। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।